Welcome to MU guide. आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने BootablePenDrive को normal kaise kar सकते हो, क्योंकि जब आप बूटेबल बनाते हो तो उसका जो पार्टीशन होता है वो डिलीट हो जाता है, उसे फिर से कैसे normal किया जाता है, उसका क्या प्रोसेस है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी pen drive को इंसर्ट कर लेना है। ये मैंने इंसर्ट कर ली, ठीक है। यहाँ देख सकते हो इस तरीके से दो पार्टीशन टाइप का ये शो कर रहा है, ठीक है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, कमांड प्रॉम्प्ट खोलना है। उसका शॉर्टकट होता है आप विंडोज़ बटन और आर को साथ में दबाओगे, ठीक है। तो यहाँ नीचे देख सकते हो एक विंडो ओपन हो जाएगी, ठीक है, रन वाला। इसमें आपको सी एम डी टाइप करना है और उसके बाद इंटर कर देना है, ठीक है। तो ये हमारा कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो चुका है। अब इसमें कुछ कमांड एग्जीक्यूट करने हैं और उसके बाद ये आपकी जो pen drive है वो normal हो जाएगी। तो आपको यहाँ सबसे पहले लिखना है डिस्क पार्ट, कोई स्पेस नहीं रहेगा, सब स्मॉल में रहेगा, D I S K P A R T, उसके बाद इंटर। अब यहाँ आपको लिखना है list disk, L I S T, फिर स्पेस डी I S के, फिर आपको इंटर कर देना है। तो यहाँ देख सकते हो डिस्क ज़ीरो और डिस्क वन आपका शो कर रहा है। डिस्क ज़ीरो वही आपका जो पीसी या लैपटॉप का है, मेरा लैपटॉप है तो उसका शो कर रहा है nine thirty one G B. आप स्टोरेज से अंदाज़ा लगा सकते हो कि कौन सा हमारे pen drive का है। जैसे ये ट्वेंटी एट जी बी ये मेरे pen drive का है, तो डिस्क वन हमारी pen drive का है जिसे हमें normal करना है। तो हमारा डिस्क वन है जो कि pen drive है, तो हम यही चीज़ लिख देंगे, select S E L E C T, फिर स्पेस डी I S के, फिर स्पेस, फिर वन लिख के इंटर कर देना है। तो यहाँ लिख के आ गया disk one is now selected. अब डिस्क वन क्या हो गई, सेलेक्ट हो चुकी है। तो इसका क्या करना है, हमें क्लीन करना है, तो हम लिखेंगे C L E A N clean, फिर आपको बस इंटर कर देना है। तो यहाँ देख सकते हो लिख कर आ गया disk part succeeded in cleaning the disk. तो डिस्क तो क्लीन हो गई, लेकिन देखो ये यूएसबी ड्राइव एफ जो है यहाँ कुछ शो नहीं कर रहा है। तो अभी भी हमारा स्टेप बचा है normal करने के लिए, यानी अब क्लीन तो हो गया, जो चीज़ें थी उसमें वो तो रिमूव हो चुकी है। अब एक और स्टेप बचा है हमारा, इसीलिए आपको एक और कमांड टाइप करना है, create partition primary, C R E A T E space P A R T I T I O N space P R I M A R Y, उसके बाद बस आपको इंटर कर देना है। तो यहाँ से आपका जो यूएसबी ड्राइव एफ है इस पर आपको राइट क्लिक करना है, उसके बाद आपको करना है फॉर्मेट, और यहाँ से आपको नीचे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ एक वार्निंग आएगा, बस आपको ओके कर देना है। तो ये देख सकते हो हमारा फॉर्मेट कंप्लीट हो गया और आपको यहाँ अब आपको स्टोरेज भी शो कर रहा है, ठीक है, twenty eight point six G B, ये हमारा स्टोरेज भी अब दिखने लगा है। अब यहाँ से आपको फिर ई एक्स I T exit करके इंटर कर देना है।
तो ये हमारा नॉर्मल हो गया, तो ये हमारी अब pen drive बन गई। इसे ओपन करो, ठीक है। और यहाँ से मैं कुछ फाइल भी कॉपी करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैंने ये इमेज को कॉपी किया और ये हमारी यूएसबी ड्राइव एफ और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये फाइल हमारी आ गई इसके अंदर, ठीक है। अब ये सही से वर्क करने लगी, बिल्कुल अब नॉर्मल हो गई है। ओके, तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। Okay, thank you.